नमस्कार, जय हिंद साथियों। बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। आर्मी की नई भर्ती का जो आयोजन है वो किया जाएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमारी गवर्नमेंट की तरफ से आ चुका है। देखिए मेरे साथ इस वीडियो में कि कौन सी जगह जो है वो भर्ती का आयोजन किया जाएगा और क्या डेट रहेगी, कब से ऑनलाइन फॉर्म्स जो है वो फिल किए जाएंगे। ऐसे ही जो नई अपडेट्स है वो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं जल्दी से पूरा नोटिफिकेशन क्या है आपके सामने यहाँ पर।
जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो हमारी गवर्नमेंट है इंडिया की उसकी ऑफिशियल साइट जो ज्वाइन इंडियन आर्मी हमारी साइट है, ये साइट को मैंने ओपन कर रखा है। तो बिल्कुल भी फेक वीडियो नहीं है, ये ओरिजिनल वीडियो है। कौन सी भर्ती आई है चलो अभी देखते हैं हम। लेटेस्ट जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे रही हूँ। देखिए यहाँ ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हैं इसमें जो नई रैली आई है वो कौन सी रैली आई है। देखिए इसमें अजमेर कोटा की जो रैली है वो आ चुकी है। राजस्थान के कौन कौन से जिलों की जो भर्ती है वो आई है यहाँ पे, वो देखते हैं। चलो इस पीडीएफ को यहाँ पे हम ओपन करते हैं। यहाँ इस तरह से आप इस पीडीएफ को ओपन कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए इसको। मैंने इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया भी है और यहाँ मैं जो इम्पोर्टेंट जानकारी है वो आपको सारी बता देती हूँ। देखिए जो राजस्थान की भर्ती आई है यहाँ पे उसमें कौन कौन से ज़िले शामिल है देखते हैं। तो इसमें अजमेर, Baran, बूंदी, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, Jhalawar, कोटा, Rajsamand, इतने जिलों की भर्ती आई है। बहुत बड़ी भर्ती जो है वो आ चुकी है। तो जल्दी से आपको पूरे जोश के साथ तैयारी करना शुरू कर देना है। तो 2020-21 की ये भर्ती यहाँ पे आ चुकी है। इसका जो ऑफिस रहने वाला है वो कोटा रहने वाला है। जिले जो है वो नोट कर लीजिए कौन कौन से जिलों की भर्ती है। तो इन सभी जिलों के जो कैंडिडेट हैं वो इस भर्ती में भाग लेंगे और पूरे जोश के साथ तैयारी करेंगे। देखिए यहाँ पे पोस्ट देखना भी बहुत ज़रूरी है कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए जो भर्ती है वो आई है और जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स हैं वो कब से स्टार्ट होने वाले हैं देखते हैं। देखिए 18 जुलाई 2020 से 31 अगस्त 2020 तक फॉर्म आपके जो है वो ऑनलाइन फिल किए जाएंगे। तो आपको रजिस्ट्रेशन जो है आपका वो करवा देना है। मैं दोबारा बता रही हूँ, 18 जुलाई 2020 से 31 अगस्त 2020 के बीच में फॉर्म फिल करवा दीजिए। बिना फॉर्म फिल करवाए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको रैली में भाग नहीं लेने दिया जाएगा, तो फॉर्म फिल जरूर करवा दें। कौन कौन सी पोस्ट के लिए ये भर्ती है तो देखिए सोल्जर जीडी जो है, टेक्निकल जो है, क्लर्क है, सी एल के है, एस के टी है और टी डी एन जो है जिसमें ट्रेडमैन में एट्थ और टेंथ पास दोनों के लिए भर्ती है। कौन कौन सी पोस्ट इसके अंदर विशेष कर रहने वाली है वो भी इसमें आगे मेंशन किया हुआ है, हम आगे देखेंगे। तो ये मैंने जिले बताई दिए हैं, अजमेर, बारा, बूंदी, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, Jhalawar, कोटा, Rajsamand, इन जिलों की भर्ती है यहाँ पे। ये पोस्ट यहाँ पे मैंने आपको बता दी है, इसमें एट्थ और टेंथ पास दोनों भाग ले सकते हैं। देखिए जो भर्ती की तारीख है, रैली की जो तारीख है वो क्या होगी, 17 सितंबर 2020 से 31 मार्च 21 के बीच में ये रैली जो है वो आपकी कराई जाएगी। इसमें अभी जो वेन्यू है, लोकेशन जो है रैली की और जो एग्जैक्ट डेट है वो यहाँ पे नहीं बताई है, वो बताई जाएगी आपको जो कोविड नाइन्टीन है यानी कोरोना वायरस की क्या कंडीशन रहती है यहाँ पे, उसके हिसाब से जो है आपको डेट और वेन्यू सब डिसाइड किया जाएगा। लेकिन 17 सितंबर 2020 से 31 मार्च 2021 के बीच में आपकी भर्ती का जो है वो आयोजन करवाया जाएगा। तो बिल्कुल भी आप लोग तैयारी में कमी नहीं रखें, पूरे जोश के साथ तैयारी करें। फिजिकल, मेडिकल और जो अपने डॉक्यूमेंट्स हैं और रिटन एग्जाम, सभी चीज़ों की तैयारी एक साथ करके चलें। देखिए जो एडमिट कार्ड है उसकी बात करते हैं, तो एडमिट कार्ड जो है वो आपके रैली से पंद्रह दिन पहले यहाँ पे आ जाएंगे। तो जो भी ईमेल एड्रेस दें आप, वो जो जिसके पासवर्ड वगैरह आपको सबको पता हो वही ईमेल एड्रेस दें, ताकि आपको एडमिट कार्ड आसानी से आपका मिल जाए, कोई भी आगे परेशानी नहीं हो। देखो अब आगे हम बात करें कि कौन कौन सी पोस्ट है और किसके लिए क्या जो क्वालिफिकेशन है और जो फिजिकल मेडिकल क्राइटेरिया है वो क्या रहना चाहिए, वो हम यहाँ बात करते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी जीडी की जो कैटेगरी है उसमें एज आपको पता ही है वही है साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में। यहाँ पे आपकी बॉर्न डेट देख लीजिए, एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए, वही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है, वेट यहाँ पे पचास के जी से ऊपर होना चाहिए आपका, चेस्ट यहाँ पे सतहत्तर और पाँच सेंटीमीटर का इसमें क्या होना चाहिए, फुलाव होना चाहिए। क्वालिफिकेशन जो है वो देख लेते हैं हम। यहाँ पे आपको टेंथ पास होना चाहिए, नहीं मैट्रिक पास होना चाहिए, पैंतालीस परसेंट आपके होने चाहिए, मिनिमम क्राइटेरिया है ये। और जो एग्रीगेट है प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके तैंतीस परसेंट होने चाहिए। कई बार स्टूडेंट्स ये अनदेखी कर देते हैं और फिर इसका नुकसान उनको उठाना पड़ता है। तो तैंतीस परसेंट हर एक सब्जेक्ट में होने चाहिए आप आपके। और ये अदर देखिए यहाँ पे अदर क्वालिफिकेशन भी आपकी यहाँ पे दी हुई है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि नेक्स्ट जो पोस्ट है हमारी सोल्जर टेक्निकल की, जिसके अंदर ये एम्यूनेशन एग्जामिनर की भी पोस्ट यहाँ पे दी हुई है। तो ये साढ़े सत्रह से तेईस साल इसकी एज है, यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं और फिजिकल क्राइटेरिया वो ही है। और यहाँ पे जो आपका एजुकेशन क्राइटेरिया है आप वो देख सकते हैं, अगर आप इसके अंदर इस आते हैं तो आप ये पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पोस्ट जो है वो क्लर्क की, जिसमें स्टोर कीपर, टेक्निकल और इन्वेंटरी मैनेजमेंट वगैरह जो है ये पोस्ट शामिल है। इसमें एज और ये सब दिया हुआ है। देखिए इसके अंदर जो हाइट है वो यहाँ पे आपको एक सौ बासठ सेंटीमीटर ही चाहिए और बाकी चेस्ट वगैरह सब वही है। और यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं जो दी हुई है। इसके अलावा बात करें हम ट्रेडमैन की, तो जिसमें जो टेंथ पास है उसके लिए यहाँ पे ये पोस्ट रहेंगी और जो ट्रेडमैन में एट्थ पास है उसके लिए यहाँ ये हाउस कीपर और मेस कीपर वगैरह ये पोस्ट रहेंगी। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। ये एज रहेगी साढ़े सत्रह से तेईस साल और इसमें भी साढ़े सत्रह से तेईस साल। ये यहाँ पे डेट आपको दी हुई है। हाइट वही एक सौ सत्तर सेंटीमीटर और इसमें जो वेट आपका रहेगा वह अड़तालीस के जी है, अड़तालीस के जी मिनिमम है। ओके, और यहाँ पे ये जो चेस्ट आपकी रहने वाली है वो छिहत्तर सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का इसमें फुलाव और सेम इसी के अंदर है। और यहाँ पे ये आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट आप देखते हैं, देखिए यहाँ पे जो स्पेशल छूट जो मिलती है, जो एक्स सर्विसमैन के बच्चे हैं या जो विडोज हैं उनको जो छूट मिलती है वो छूट यहाँ पे बताई गई है क्या छूट है, तो इसका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं, जाहिर सी बात है। और ये, ये जो ये है यहाँ पे आपके फिजिकल फिटनेस टेस्ट की जानकारी दी हुई है, ग्रुप फर्स्ट और सेकंड दोनों में क्या क्या रहेगा वो सब जो जानकारी है पूरी यहाँ पे दी हुई है। मैं इस पे पूरा डिस्क्रिप्टिव वीडियो भी बना दूंगी आपके लिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। मेडिकल टेस्ट से संबंधित जो जानकारी है वो देखिए यहाँ पे दी हुई है पूरी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। रिटन टेस्ट, रिटन टेस्ट के लिए आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, बस हमारे चैनल पे आपको ओल्ड पेपर और जो मॉडल पेपर है उनके सॉल्यूशन जो है वो करवाए जाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी चार्ज उसमें हम नहीं लेते हैं, तो उनकी प्रैक्टिस कीजिए, आपका रिटन एग्जाम हम गारंटी के साथ कहते हैं कि वो क्लियर हो जाएगा। और सभी टीचर्स जो हैं लाइक समीर सर जो मैथ और रीजनिंग करवा रहे हैं, बायोलॉजी के लिए यहाँ पे मनीषा मैम की क्लास आती है, फिजिक्स के लिए मानसी मैम की क्लास आती है, हर एक सब्जेक्ट के अलग अलग टीचर हैं। तो आपको क्या करना है, सभी टीचर्स की जो स्पेशल क्लासेस हैं वो क्लासेस आपको यहाँ पे लेनी है ताकि आपको रिटन एग्जाम के लिए कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़े और बिना ही कम मेहनत के आप बहुत अच्छा स्कोर जो है वो कर पाएँ। देखिए यहाँ पे एडमिट कार्ड, फोटोग्राफ और जो भी आपको रैली के अंदर ले जाने हैं वो सब चीज़ें यहाँ पे उनकी जानकारी दी हुई है। और यस, जो एनसीसी सर्टिफिकेट और जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट हैं जिनके पास ये सर्टिफिकेट है वो ये लेके जाएंगे और इसका जो फ़ायदा है वो उठाएंगे। आगे जो है वो फॉर्म किस टाइप से फिल करना है उस फॉर्म फिल करने की जानकारी भी यहाँ पे दी हुई है। इसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी जिसमें पूरी तरह मैं बताऊंगी कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ताकि आपको आगे आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो नोटिफिकेशन मिल जाए और आप अपना फॉर्म भी फिल कर लें। तो बने रहे मेरे चैनल के साथ। taruna defence academy आप सभी का अभिनंदन करती है। धन्यवाद।